जब हम फॉर्स्ट आते हैं, इवन स्कूल में हमने देखा है, जिस स्टूदेंट को फॉर्स्ट आने की आदद पड़ जाती है, वो फॉर्स्ट में रहे कर भी खुश नहीं होता कभी, क्योंकि अब उसके उपड एक कॉंस्टेंट ये इनसेक्यॉरिटी है, कि अब मैं कभी से फॉर्स्ट पहुंच कर भी, फॉर्स्ट रहे कर भी इतना टाइम, फियर और इनसेक्यॉरिटी है, क्योंकि अब जो खुशी का जो वो बन चुका है, पारमेटर, वो माक्स, टागेट, प्रॉफित नहीं, बट नंबर वन पर टिके रहना, तो वो है, वो एक कॉंस्टेंट अब तो चुका जीवन का साथी बन जाएगा अब फियर और इनसेक्यॉरिटी एंड सिरफ फियर और इनसेक्यॉरिटी ने फिर जलेसी भी आएगी उसके अंदर, इसको एक सिंपल इग्जाम्पल से देखते हैं, लेट से हम एक ड्राइफ पर जा रहे हैं, दो गाडिया हैं दोनों गाडियां अलग-अलग हैं, स्टार्टिंग पॉइंट सेम हैं, डेस्टिनेशन भी सेम हैं, ए से बी तक पहुंचना हैं, दो कार्ज में दो परिवार हैं, अब जब तक वो अपनी ड्राइफ पर है, अब परिवार खाते, पीते, हसते, खेलते, गाने सुनते, बाते करते हुए, अपनी जर्नी पर है, ब्यूटिफुल जर्नी, पहुंच जाएंगे न, चार साड़े चार घंटे में पहुंच जाएंगे, लेकिन चलते चलते, एक थोट क्रिएट कर लेते हैं, कि मुझे इससे आगे जाना है, रेस करते हैं, अब एक पर ये एक थोट रेस थी नहीं, वो अपनी यात्रा पर थे, ये अपनी यात्रा पर थे, अपने अपने परिवार से इंजोई कर रहे थे, लेकिन एक थोट क्रिएट कर ले, इन से आगे जाना है, अब बाकी की ड्राइफ कैसी हो जाएगे, पुरा फोकस ही चेंज हो जाएगा, हसना खेलना बंद हो जाएगा, खाने पीने की तरफ ध्यान नहीं देंगे, यहाँ परिवार से बात करने की बजाए, सारा फोकस क्या होगा, मुझे उसके आगे जाना है, अब जो जर्णी इंजोई हो रही थी, हस खेल कर पहुंच जाते वाँ पर जहाना था, अब उस जर्णी में स्ट फामिली बात करने की कोशिश करें के चुप करो, मेरा पूरा ध्यान किस तरफ है, मुझे उससे आगे जाना है, पूरा परस्पेक्टिव उस जर्णी का चेंज हो जाएगा, एक थौट, एक बिलीव सिस्टम के चेंज होने से, कि मुझे उसके आगे जाना है, अब दोनों का सीधार्स अलग-अलग है, तोनों का चलाने का तरीका भी अलग-अलग है, दोनों के safety parameters की definition अपनी-अपनी है, अब ऋगर एक पाए, मैं दूसरे से आगे जा ही नहीं पार PE क्यूंकि उसकी गाड़ी जादा powerful है, वो drive fast करता है, वो सब, यह वाला सिरफ उससे आगे जाने के लिए, कोई ना कोई रूल, ट्राफिक का सड़क का तोड़ देगा क्योंकि और कोई तडीका ही नहीं है अब आगे जाने के लिए there is no way that I can go ahead if I drive safe and according to the rules of the road, तो फिर या तो red signal तोड़ देंगे या over speed कर देंगे या wrong side से overtake कर देंगे, या उनको पीछे करने के लिए भी कुछ कर देंगे कुछ भी करेंगे, सिरफ उनसे आगे जाने के लिए, मतलब अपने values and principles पे compromise करेंगे आज जो हम इतना ethics और principles में compromise कर रहे हैं उसका reason एक ही है हमें दूसरे से आगे जाना है ये compromise अगर हमें दूसरे से आगे ना जाना होता हम कभी values, principles पर compromise न करते क्योंकि हम अपनी destination पर पहुंच जाते values and principles इस्टर तो बेना competition की भी कई लोग नहीं करते हैं ना अच्छा, अब अगर values and principles पर compromise करेंगे एक, जो भी आत्मा अपने values and principles पर compromise करेगी मतलब डिसॉनेस्टी यूज़ करेगी कोई unethical practice यूज़ करेगी कहीं थोड़ा cheating element भी हो सकता है जो ये सब elements चूज़ करेंगे एक, खुशी नहीं हो सकती दूसरा, आत्मिक शक्ती क्योंकि कॉंप्रमाइस किया है अपने values and principles पर पर, soul power कम होती जाएगी and most important जो हमने last time देखा, कार्मिक account create हो रहा है सबसे बड़ी अच्छी बात आपकी एक मुझे लगी इस एपिसोड में, कि आपने कहा था कि अंत में देखो, कि वो कि अंदा सुखी है नहीं हो सकते है काड़ी तेज चला कर, बच्चे पीछे से हाथ भी लगाए तो हाथ मत लगाओ मतलब जादा स्पीड में जादा सा राइट लेफ्ट हो जाए चलो नहीं उल्टी पिकिनिक पे जा रहे हैं, सारा मजा खराब जीवन जी रहे थे सारा मजा खराब निकले घर से किस लिए थे आप लेगाना ड्राइफ पे यह भी तो जीवन ड्राइफ थी खुश रहना था रिष्टे प्यार से चलाने थे खाते पीते गाने बजाते जीवन कैसे हो थे जीवन कैसे होते जब मैं है घरबाद में यहां से गया बंबे किसलिए गया था मेरी हभी थी फिल्म थोड़ी बद फिल्म में काम कर लेंगे थोड़ा खाना मन अच्छा मिल जाएगा तो आवस अर्निंग के लिए और पैशन के लिए काम करते थे शुरू कहा होता है बाद में थौट्स कहां चले जाते है कॉमपोटेशन में आदमी इतना थक जाता है यह हुआ जाक्ली शुरू कहा हुआ सुब शुब अपनी गाड़ी में बैठे प्लियर थे मुझे यहां पॉंचना है प्यार से पॉंच जाते सिरफ बीच में कहीं चलते चलते यह बिलीफ सिस्टम क्योंके मैजोरिटी का यह बिलीफ सिस्टम है इसको तो कहेंगे हम सब का यह बिलीफ सिस्टम है तो वो बिलीफ सिस्टम पूरे जर्नी के तरीके को ही बदल देगा and most important यह compromise जो आजाएगा and इसका जो long term deeper impact है कि सिरफ औरों से आगे जाने के लिए जो हम कार्मिक अकाउंट्स create कर लेंगे वो कार्मिक अकाउंट हमारे सामने आज भी आएंगे और हमारे सामने आने वाले समय में भी आएंगे और हो सकता है कि यह कॉस्ट्यूम चेंज करने के बाद भी आएंगे अगर धूखा दिया जूट बोला किसी को exploit किया यह सब कुछ करके आगे पहुंच भी गए आज भी खुश नहीं हो सकते क्योंकि अने थिकल हाँ, आज materialistically successful हो सकते है यह हो सकते है position में भी number one हो सकते है that's all possible लेकिन यह सब करते हुए जीवन के सारे पहलू में रिष्टो में सेहत में अपनी and most important अपनी emotional health में in control, powerful and happy not possible यह बात हम सब ने देखी होगे आज पास, अडोज, परोज, फ्रेंज में आपसे देखे अपने किसी ना किसी का example तो सभी को मालू होगा यह आदमी ने यह ethical practice नहीं कर गए यह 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 किया आज जेल में है फलाने के family कुछ नहीं है वो तो बड़ी है कोई जेल में है यह यह तो चलो फिर कुछ-कुछ cases होंगे सिरफ majority majority का देखना है कुछ एक्स्ट्रीम फिर हम उसको अपने साथ नहीं यह तो रोज पढ़ते है ना sister फलाने यह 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 स्काम किये कितने महीनों से फिर कुछ है अगेन वो कुछ-कुछ लोग है वो कुछ-कुछ लोग है उसका तो practical में देख रहा है कि यह consequence है we are talking about कोई भी consequence आपको बाहर नहीं देख रहा बाहर सब कुछ अच्छा है आपके पस बाहर सब कुछ अच्छा है इतने बंगले इतनी गाड़ियां बाहर खड़ी है परिवार है सब कुछ है लेकिन अगर यात्रा पर कोई दूसरे तरीके अपनायत है यह सारा कुछ अच्छीव करने के लिए क्योंकि सोचा हमें सिरफ number one पर होना है तो आंतरीक खुशी नहीं हो सकती आज नेंद भी अच्छी नहीं आती नेंद नहीं अच्छी आएगी स्वास्त पर भी उसका असर पड़ेगा अब इसी को थोड़ा सा एक शिफ्ट करना है एक थोट है सिरफ क्योंकि कार्मिक अकाउंस जो क्रियेट हो रहे है आज धोखा दे दिया यह कर दिया करते टाइम क्या उसका टार्गेट है पहुंचना ही है करना ही है लेकिन फिर उसका जब consequence आएगा तब कहेंगे मेरे साथ ऐसा क्यों मैंने तो किसी के साथ कुछ किया ही नहीं क्योंकि जब कर रहे थे हमने का यह तो natural है आगे जाने के लिए यह सब को किया ही जाता है जो भी करेंगे वो मेरे सामने वापस पे आएगा इस एक belief system को थोड़े दिन के लिए अभी change भी नहीं करना है सिरफ एक possibility को साथ खेलना है सारा दिन explore करना है और सारा दिन देखो सुभा से, जीवन में करियर में, रिष्टो में हर जगे देखो, हम यात्रा पर है it's my journey of life my professional life personal life family life, I'm on a journey इस journey में मुझे ये अचीफ करना है हमें अपने गोल, अपने टागेट सेट करने है time period, किती देड में मुझे उस गोल तक पहुँचना है, वो भी मुझे सेट करना है, and most important चलने का तरिका values and principles अगर 80 की speed पे गाड़ी चलानी है that's safe for me मैं enjoy करती हूं अगर 80 पे चले, लेकिन दूसरा 100 पे जा रहा है और उससे आगे जाने के लिए और तीसरा 120 पे जा रहा है कहां तक करेंगे? कहां तक करेंगे नी करते जाते हैं लेकिन पर अपनी drive को enjoy नहीं करते हैं जैसे आपने कहां मुझे कि वो तो कोई जेल में है या स्कैम में है पकड़ा गया वो तो दिख रहा है तकि छोटी छोटी बाते उन छोटी छोटी बातों से याद आया वाट आप जो टीवी सीरिल्स पर इखाते है अर जो हमारी घरो में होता है बहुं में सास बहुं में एपसलिट लॉग दॉड़ लॉग डॉग दॉग रस्बंड वाइफ ब्रदर इस्टर रिष्टो में जो पेन है competition का वो तो में भूली केया रिष्टो में बहुत competition आच success की definition में even husband and wife की beech competition बच्चा कर बोल दे की I love my mother more than daddy जा दुम बहुत आटे हो गंदे हो मेरी ममी अच्छी है competition शुरो जाता क्यू? संस्कार बन गया ना? प्यार कहां गया मेरा संस्कार बन गया suppose मैंने office में रखा था संस्कार create किया कि मुझे आगे जाना है आगे जाना है संसकार तो यहां रहता है how can it be? संसकार जैसे आपने गुसा अफिस में किया वह तो competitor है office में competition शुरो संसकार अवह बाहर नहीं है यहां है गुसा अफिस में किया घर पर आता है न फिर आकर घर आता है स्टाफ के साथ create किया बच्चों पर आता है, क्यों? क्योंकि संस्कार बन गया जो किया, जो किया, वो संस्कार बन गया, अब संस्कार तो मेरी personality का हिस्सा बन गया, तो मतलब मैं जिन से प्यार करता हूँ, मेरे बच्चे से, बीवी से, फैमिली से, आपस में भी competition करने लग जाओंगा, कि मेरा संस्क संस्कार बन गया, कि I have to be number one, compete मतलब I have to be number one, even at home, I have to be number one, is my sanskार now, so aap family की बात कर रहे है, हम ये देखते हैं, कि social work में भी आएंगे, sewa में भी आएंगे, यहां तक कि एक spiritual organization में भी आने के बाद, वो sanskार साथ में आता है, I have to be number one, क्योंकि वो मेरा संस्कार है, संस्कार ये नहीं चूस करता, कि ये मुझे यहां active होना है, यहां active नहीं होना है, संस्कार means my personality, जहां हम निस्वार्थ कर रहे होंगे न, एक समाज सेवा कर रहे हैं, profit नहीं है, एक spiritual organization में है, zero money involved है, कोई income नहीं है, कुछ नहीं है, कोई profit नहीं target नहीं, bonus नहीं, achievement, कुछ नहीं है, लेकिन संस्कार का क्या करेंगे, कि I have to be number one, वो तो वहां भी आता है, तो इसलिए family में, it's a संस्कार, I have to be the best, मुझे आगे होना है सब से, कहीं भी मुझे लगे कि दूसरे को मेरे से जादा appreciation, दूसरे को मेरे से जादा पुछा जारा है, सफलता मिल रही है, I am in competition, very subtle competition with the other person, sister, ये संसकार का, तो हमने कभी सोचा ही नहीं था, कि मतलब मेरे, मैंने अभी तक समझा था, competition सर्फ दुश्मन से होता है, competitor से, ये संसकार बनके घर पर भी आ जाएगा, और मुझे ये पर्मनेटली तकलीव देगा, इसका मुझे अन्दा मैं अगले episode में आपसे करना चाहूंगा, क्योंकि ये बहुत ही eye-opener है, ये competition भी pain दे रहा है end में.